हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आयूशी और बॉलिवूट के इस एपिसोड में आप सबका स्वागत है कभी क्रिकेट ने बॉलिवूट का दिल चुराया तो कभी बॉलिवूट ने क्रिकेट को अपना हमसफर बनाया और धीरे धीरे ये रिष्टा गहरा ही होता चला गया आज हम आपको उन कपल्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके प्यार के तो खूब चर्चे रहे थे लेकिन ये शादी के मुकाम तक नहीं पहुँच पाये थे आईए जानते हैं इनके बारे में हार्दिक पांडिया जो अकसर अपनी स्टाइल को लेकर काफी चर्चाओं में रहते हैं लेकिन इन दिनों हार्दिक अपने अफेर्स के कारण सुर्खियों में बने हुए हैं कुछ दिन पहले से हार्दिक का नाम हाट अक्टरिस एली अवराम के साथ जोड़ा जा रहा है लेकिन इसी बीच हार्दिक का नाम उर्वर्शी रोतेला के साथ भी जोड़ा गया है खेर ये तो वक्त ही बताएगा कि हार्दिक इन दोनों में से किस्ते शादी करते हैं जहिर खार ने कुछ दिन पहले सागरी का घटके को अपनी हमसफर बनाया था मगर इससे पहले वो काफी लंबे समय तक इशा शरवानी के साथ भी रिलेशन में रहे थे साल 2011 के वर्ड कप के दोरान दोनों की शादी की काफी अफ़ाहे भी उड़ी थी इसलिए जब दोनों की ब्रेक अप के खबरे सामने आई तो सभी आश्चरी हो गए यूवरा सिंग जो की काफी रंगमिजास प्रिकेटर हैं करियर के शीर्ष पर उनका नाम दिपिका पादुकोन और किम शर्मा के साथ भी जुड़ चुका है दिपिका के साथ तो यूवी का नाम कुछ वक्त के लिए ही जुड़ा था लेकिन किम के साथ तो उनकी रिलेशनशिप काफी लंबे समय तक चली थी हाला कि ये किसी नतीजे तक तो नहीं पहुच सकी थी लेकिन दिल्चस्प बात तो ये है कि दोनों ही बॉलिवूड एक्टरेस से रिलेशनशिप अधूरी छोड़कर युवराज ने हैजल कीच को अपनी जीवन संगनी बना लिया बॉलिवूड के और लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए आप बने रहें निउस्ट्रेक लाइफ डॉट कॉम के साथ इसके साथ ही हमारा वीडियो लाइक करें शेयर करें और इस पर कमेंट भी करें और हमारे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें